नमस्कार किसान भाईयों सौगत आप सभी का किसान खबरी की एक और नी वीडियो में किसान भाईयों अगर आपने अभी तक अपने चैनल किसान खबरी को सब्सकाइब नहीं कर आए तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और बैल आइकन दबाना मत भूलिएगा ताकि सबी वीडियो आप तक सबसक्राइब पहले पहुचे किसान भाईयो आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं जॉन डियर के डवलू सब्सक्राइब के बारे में तो चली किसान भाईयो मैं आपको सबसे पहले इस हर्वेश्चे की कीमत बताता हूँ तो यह हर्वेश्चर जो है आपको तक्रीबन 21,00,00 रुपे का यह हर्वेश्चर आपको कंपीट पड़ेगा फिलाल 21,00,00 में प्राइज जो है वो प्लस माइनस हो सकती है हर्वेश्चर के एक लाग रुपे प्लस माइनस हमेश्चर चलते है आप डिबंड करता है आप किस सीजन में हर्वेश्चर उठा रहे हैं किस सामें आप हर्वेश्चर उठा रहे हैं फिलाल हर्वेश्चर हो सकता है आपको कम में मिल रहा हूँ आपको काफी बढ़िया है काफी फ्यूल एफिस्येट ये इंजन माना जाता है काफी दमखम वाला इंजन है, चार सिलंग्डर होनी की बएसे ये इंजन जो है काफी ज़्यादा फ्यूल एफिशेंट है, इसका मैं आवरेज आपको बता देता हूं, कई सारे किसानों का ये कहना है, कंपनी क्लेम नहीं कर रही है, कोई आवरेज, फिलाल किसानों का ये कहना फिलाल फ्यूल लगाा है, एर a cleaner जो है वो इसमें आपको adria type मिलेगा, कटर बार की width की अगर हम बात करें, तो 14 フेइस हर्वस्टा की ते काफी बढ़िया इसका कटर भार है अलएगन उने सब्सक्राइब के साइस से कटरं बार की कम्पेर करें तो हर्आ का सफान काफी कॉंपेक्ट कफी छोटा है हर्विस्टर साइज में देखने में आपको लगेगा लेकिन छोटा नहीं है यह हर्विस्टर 14 फिट का इसमें आपको कटर बार मिलेगा कटर का साइस काफी बड़ा है इसमें ट्रांश्मिशन के अगर हम बात कर रहे तो इसमें आपको 4 forward gear मिलेंगे और 1 reverse gear मिलेगा फिलाल किसान भाईयों मैं आपको बता दूँ कई लोग confused हुजाते हैं कि जॉन डियर में आपको 4 forward 2 reverse gear मिलते हैं वो जो है वो सिंक्रो स्मार्ट जो हर्विस्टर है जॉन डियर का उसमें आपको 4 forward 2 reverse gear मिलते हैं उसके हम एक अलग वीडियो बनाएंगे फिलाल इस वाले हर्विस्टर में जो है आपको 4 forward 1 reverse gear मिलेंगे clutch की अगर हम बात करें तो इस हर्विस्टर में आपको single dry type clutch मिलीगी tire size की अगर हम बात करें तो इस हर्विस्टर की फ्रेंट का tire है उसका size है 16.9 x 30 जो के आपको 12 लाई में मिलेगा पिछले tire की अगर हम बात करें वो आपको मिलेगा 7.5 x 16 ये tire भी आपको 12 लाई में company provide करेगी fuel tank की capacity की अगर हम बात करें तो इस हर्विस्टर का fuel tank है वो है 240 liter का fuel tank का size छोटा है लेकिन इस हर्विस्टर का average भी काफी बढ़िया है तो उसे साब से मुझे नहीं लगता आपको इतना जादा requirement पड़ेगी fuel tank के size की एक बार fuel tank full करने पर आप तकरीबन देड़ दिन तक फुरसत रह सकते हैं आप average के मामले में इस हर्विस्टर को अगर देखें तो काफी बढ़िया इस हर्विस्टर का average है performance भी काफी बढ़िया है काफी अच्छा काम निकालता है फिलाल बाकी अधर हर्विस्टर से में compare करूँ तो इस हर्विस्टर की जो speed है वो थोड़ी कम है लेकिन productivity बहुत बढ़िया है बाकी अधर हर्विस्टर कई बार फसल का थोड़ा वो नुकसान करते हैं लेकिन इस हर्विस्टर में जो है वो नुकसान बहुत ही कम होता है या आपको SMS के साथ यह हर्विस्टर मिलेगा इस हर्विस्टर की बज़न की अगर हम बात करें इस हर्विस्टर का जो total weight है वो है तक्रीमें 6900 kg तो काफी lightweight यह हर्विस्टर है तो अगर माली जे गेले खेत में अगर आपको इस हर्विस्टर को यूज करना है तो काफी बड़ी हर्विस्टर परफॉर्मेंस देता है धान वगरा के खेत हो गए तो इस सब जगा यह हर्विस्चर काफी अच्छा पर्फॉम्स देता है चलिए हम बात करते हैं इस हर्विस्चर की dimension की कि कितना लंबा चोड़ा यह हर्विस्चर है तो मैंने आपको जैसा कि पहले बता है यह हर्विस्चर काफी compact है साइज में दिखने में काफी जोटा है लेकिन फिर भी इस हर्विस्चर में आपको 14 फिट का कटरबार मिल जाता है dimension की अगर हम बात करें तो इस हर्विस्चर की लंबाई जो है वह है 8190 mm चोड़ाई की अगर हम बात करें तो वह है तक्रीबन 4470 mm height की अगर हम बात करें तो वह है तक्रीबन 3400 mm तो लंबाई चोड़ाई हर्विस्चर की काफी कम है बाकी अदर हर्विस्चर से अगर आप compare करें ground clearance की अगर हम बात करें तो इस हर्विस्चर के ground clearance काफी बढ़िया है तक्रीबन 415 mm इस हर्विस्चर के ground clearance है फिलाल किसान भाईयो अगर आप सोच रहें John Deere के W70 Harvester लेने का तो काफी बढ़िया Harvester है इतना है नहीं इस Harvester की मैं एक और खासियत आपको बता देना चातों किसान भाईयो यह Harvester जो है वो फसल के नुक्सान काफी कम करता है आप या फिर यह कह सकते काफी minimum बाकि अधर Harvester से अगर आप compare करें बिल्ड क्वालिटी जो है वो इस Harvester की काफी बढ़िया है किसान भाईयो इस Harvester को जो है John Deere Company ने डिजाइन करा है तो तकनीक के मामले में इंजिनेरिंग के मामले में यह Harvester best है काफी अच्छी performance है काफी कम यह Harvester नुक्सान करता है दानों का अगर आप माली जो फसल काटते हैं तो बाकि अधर Harvester जो है वो थोड़ा बहुत नुक्सान करते हैं थोड़े बहुत दाने चूड़ जाते हैं लेकिन इस Harvester के अगर हम बात करें तो यह Harvester बहुत ही बढ़िया efficient है, fuel efficient भी आप कह सकते हैं, फसल के मामले में भी आप इसे काफी efficient मान सकते हैं, performance काफी अच्छी है इस Harvester की लेकिन अगर आप compare करें बाकी अधर Harvester के जितने speed इस Harvester की नहीं है, लेकिन फिर भी यह Harvester काफी अच्छा काम निकाल देता है, काफी low maintenance यह Harvester है, फिलाल इस Harvester के जो parts है वो थोड़े महंगे आते हैं, बाकी अधर Harvester अगर आप compare करें और बाकी Harvester की जितने आपको इसके parts हर कहीं नहीं मिल पाएंगे, काफी specific Harvester वाले ही इसके parts रखते हैं, spare parts जो हैं, तो आप Harvester को लेने से पहले यह सब सुनिश्चित कर लिजेगा, कि आपको इसके spare parts मिल पाएंगे या नहीं मिल पाएंगे, या फिर company की service कैसी ही, फिलाल कई लोगों ने तो काफी तारीफ करी कंपनी की service के मामले में, और बाके दर Harvester से गरम कीमत compare करें, तो यह budget में भी Harvester आता ह तो अगर आप सोच रहे हैं इस Harvester को लेने के तो आप बेफिकर होके इस Harvester को ले सकते हैं, फिलाल किसान भाईयो यह थी जानकारी John Deere के W70 Harvester के बारे में, अगर जानकारी आपको पसंद आईए तो इस यूडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, अगर आपने अभी तब अपने चैनल किसान कपरी को सब्सक्राइब नहीं करा है, तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और बैल आइकन दवाना मत भूलिएगा, नमस्कार कर्म कर दो कर दो झाल झाल झाल